क्षमा मांगना, ये करने में नुकसान नहीं है, फायदा है। अच्छा भाई, प्रयास करें कि ब्रह्म मुहूर्त में जगें। ब्रह्म मुहूर्त साढ़े तीन बजे से प्रारंभ होता है और सूर्य की किरण न निकल पावे उसके पहले उठने का अभ्यास बनाओ। सूर्य की किरण न निकल पावे उसके पहले उठने का अभ्यास बनाओ। हाँ, विशेष परिस्थिति में आप रात्रि में कोई विशेष परिस्थिति आ गई, विलंब से सोए तो आप विलंब से जग रहे हैं, लेकिन ये नियम नहीं है, इसको नियम मत बनाना, क्योंकि अपवाद है ये तो। ये अपवाद है कि हम विलंब से सोए इसलिए विलंब से जग रहे हैं, लेकिन हम यही संकल्प ले लें, नियम बना लें कि विलंब से सोएंगे और विलंब से जगेंगे, नहीं नहीं नहीं। नियम नियम होता है, अपवाद अपवाद होता है, अपवाद नियम नहीं होता है और नियम अपवाद नहीं होता है। आज आश्चर्य होता है मुझे, अगर कोई चार बजे जग जाए तो मोहल्ले के लोग कहते कोई बात है जरूर कोई। अरे भैया बात क्या है, चार बजे जगने का, पांच बजे जगने का नियम है। बोलो भाई क्या बात है, फालतू की सोच, कोई बात है। अच्छा, और आप नौ बजे अगर सो के उठ रहे हैं, यार जिंदगी तो इसी की मस्त है ना, चिंता ना फिक्र। देखो क्या गजब की जिंदगी बारे भगवान, इसके भाग्य को ए, कितनी सराहना करें इसके भाग्य की। बोलो दुर्भाग्य को भाग्य बता रहा है और भाग्य को दुर्भाग्य और दुर्भाग्य को भाग्य, ये विडंबना है। इसलिए मैं कहता हूं आज जिंदगी के उत्तर यदि उत्तरकांड से तुम लेना चाहते हो तो हम ये बताना चाहते हैं कि विषम और विशेष परिस्थिति में आप विलंब से सोएं और विलंब से जगें, लेकिन नियम ना बनाएं कि हम विलंब से ही सोएंगे और विलंब से ही जगेंगे। आपको ब्रह्म मुहूर्त में कोशिश करनी चाहिए, पांच बजे तक जग जाओ, साढ़े पांच बजे तक जग जाओ, है। लेकिन सूर्य भगवान जगाते हैं और उसमें भी अब आदमी ने पर्दे डाल दिए कि जरा सा भी वो हुआ तो पर्दा, कि डिस्टर्ब मत करो, डिस्टर्ब मत करो। सूर्य भग-, पर्दा डालने का मतलब क्या है? बोलो भाई, हमको डिस्टर्ब मत करो। अरे।